हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। I hope आप बहुत अच्छे होंगे। आज मैं शेयर करने वाली हूं आपसे अरेबियन dessert की recipe. जैसे कि आमों का seejan चल रहा है और आमों का seejan निकलने वाला है, तो इससे seejan से निकलने से पहले आप ज़रूर ये वाली अरेबियन dessert बनाकर खाइए। ये आपको और आपके मेहमानों को बहुत पसंद आएगी और आपकी फैमिली वालों को भी बहुत पसंद आएगी। जैसे अचानक से मेहमान आ जाते हैं तो आप उनको झटपट इनको सर्व कर सकते हैं। आप इसको एक से दो हफ्ते के लिए भी फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये मैंने लिए हैं दशहरी के आम। ये मैंने अच्छे पके हुए आम लिए हैं। आप चाहें तो कोई से भी आम ले सकते हैं। अब मैं इनको, आप चाहें तो किसी पिलर से इनको छील सकते हैं, बट मैं इससे इसको नाइफ़ से छील रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा क्वांटिटी भी आमों की कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर चार आम ही ले रही हूँ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। मैंने एक आम और बढ़ा लिया था। अब मैंने सभी आमों को अच्छे से छील लिया है। अब मैं इनके पीसेज में कट कर लूँगी। आप चाहे तो इनको छोटे छोटे पीसेज में भी कट कर लें, बट मैं इनको बड़े बड़े पीसेज में कट कर रही हूँ क्योंकि मुझे इनको सिर्फ ग्राइंड करना है। अगर आप जो अरेबियन dessert है उसको इससे गार्निश करना चाहती हैं तो आप छोटे छोटे पीसेज में कट कर लें। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी सा लगता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आने वाली है। अब मैं एक ग्राइंड जार ले रही हूँ, उसमें मैंने सभी आमों को ऐड कर दिया है। अब उसमें ऐड कर रही हूँ मैं एक कप दूध। आप चाहें तो यहाँ पर आधा कप दूध भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमें इसकी एक प्यूरी तैयार करनी है। मैंने इसमें ऐड की है एक चम्मच चीनी। चीनी से क्या होगा, इसका मिठास बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं इसको एक बाउल में पलट लूँगी। एकदम से परफेक्ट सी प्यूरी बनकर आम की तैयार है। आप चाहें तो इसमें नारियल का बुरादा ऐड करके भी अच्छी सी barfi बनाकर रेडी कर सकते हैं, या फिर आप इसका कलाकंद भी बना सकते हैं। अब मैंने ये व्हिप क्रीम लिया था, इसको मैंने अच्छे से एक बीटर से बीट कर लिया था। अब जो आम की प्यूरी बनाई है उसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम साइड में रख देंगे। अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है और मैंने इसको साइड में रख दिया है। अब मैं ले रही हूँ एक किलो दूध। मैं इसको अच्छे से बॉईल कर लूँगी। दूध अच्छे से बॉईल होने लगा है। आप चाहें तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी दूध ले सकते हैं। जैसे ही दूध बॉईल होगा हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम थोड़ा मीडियम कर देंगे क्योंकि हमें दूध को कम से कम आधे घंटे तक के लिए मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से cook करना है ताकि दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए। अब चीनी ऐड करके भी मैंने इसको दस से पंद्रह मिनट तक के लिए अच्छे से cook कर लिया है। देखिए इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम होने लगी है क्योंकि दूध अच्छा बन रहा है। अभी हम इसको पंद्रह मिनट तक के लिए और अच्छे से cook कर लेंगे।
लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं इसको cook होते हुए। अब अब मैंने एक ठंडा दूध पहले से ही निकाल के रख लिया था और उसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड करके उसको अच्छे से घोल लिया था। अब मैं कस्टर्ड पाउडर का वो जो दूध था उसको ऐड करती जाऊंगी और इसको कंटिन्यू चलाती जाऊंगी। देखिए इस फिर से पंद्रह मिनट तक के लिए हम इसको cook करेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से रखनी है, हमें इसको एकदम से गाढ़ा नहीं करना है। अब हम इसको गैस से नीचे उतार कर रख देंगे और इसको रूम टेम्परेचर पर लाने के लिए एक साइड को रख देंगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ ब्रेड, जो इनका ब्राउन पार्ट है उसको मैं एक सीजर से कट कर लूँगी। आप चाहें तो ब्राउन पार्ट नहीं हटाएं, बट मैं इनको हटा रही हूँ। जो ब्राउन पार्ट है उसका आप ब्रेड क्रम्स भी बनाकर रख सकते हैं, जैसे कि हम स्नैक्स बनाते हैं उसमें उसका यूज हो जाएगा। अब ब्रेड मेरे सभी रेडी हैं। अब मैं एक ले रही हूँ बाउल, उसमें सबसे पहले मैं जो मैंने आम का और क्रीम का पे, पेस्ट बनाया था उसको मैं ऐड कर दूँगी और उसको तली में नीचे फैला लूँगी और ऊपर से ब्रेड की लेयर लगाऊंगी और उसके ऊपर से जो कस्टर्ड वाला दूध बनाया था उसको ऐड कर दूँगी। फिर से मैं इसके ऊपर आम की प्यूरी वाला लेयर लगाऊंगी और फिर उसके ऊपर से फिर से मैं ब्रेड की लेयर लगा दूंगी। ऐसे ही हम तीन से चार लेयर्स लगा देंगे। ये बहुत ही बढ़िया recipe है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। I hope ये आपको बहुत पसंद आएगी और ये इस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। इससे कि आम का seejan निकल जाए, आप उससे पहले इसको ज़रूर बनाकर ट्राई करें। ये आपके गेस्ट को भी बहुत पसंद आएगी। अब मैं फिर से फाइनल लेयर लगा रही हूँ। मैंने फिर से ब्रेड ऐड किए थे, उसके ऊपर से कस्टर्ड वाला दूध और उसके ऊपर से मैंने आम की प्यूरी ऐड कर दी थी। अब इसके ऊपर से मैं कुछ बादाम के टुकड़े ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको ऐसे ही फ्रीजर में रख दें, बट मैं इसकी साइडों से अभी क्रीम और ऐड करूंगी। थोड़ा सा व्हिप क्रीम मैंने बचा लिया था, इसको मैं एक चम्मच से साइडों को डाल दूंगी। देखिए मैंने सभी किनारों पर व्हिप क्रीम को अच्छे से फैला दिया है। अब मैं इसके ऊपर से फिर से एक आम की प्यूरी की लेयर लगाऊंगी और जो ये बाउल है उसके ढक्कन से मैं इसको कवर कर दूंगी और इसको कम ओवरनाइट तक के लिए फ्रीजर में रख दूंगी ताकि हमारी अरेबियन dessert का मज़ा ही दुगना हो जाए। अब मैंने देखती हूँ इसको हटाकर ओवरनाइट तक के लिए रख दिया था मैंने। अब मैं एक नाइफ़ लूँगी और इससे इसके पीसेज निकाल के रख लूँगी। अब कर लेते हैं हम इसको सर्व। तो बनकर रेडी है हमारी अरेबियन dessert. इसके ऊपर से मैं बादाम की गार्निश कर दूँगी। तो कैसी लगी आपकी मेरी वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही मेरे चैनल पर अदर्स वीडियो अवेलेबल हैं, आप चाहे तो उनको देख सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं एक ऐसी दूसरी वीडियो के साथ जो एकदम सिंपल और ईजी होगी। तब तक के लिए बाय।